पुने चत्रपती शिवाजी महराज की जन्मभूमी तथा मराथा सामराज्य का प्रमुख शक्ति केंद्र देश का एक प्रमुख आईटी कॉरिटोर एवं ओद्योगिक खेत्र प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नित्रित्व में सरकार ने गती शक्ती के स्पिरिट से बुनियादी धांचे को बढ़ावा दिया है उनके 9 साल के सुशासन में रोजाना राजमार्गो के निर्मान की रफ्तार दुगनी से भी ज्यादा हुई है पुने जिले और शहर में लगभग तिरपन हजार करोर रुपे का सड़क विकास कार्य चल रहा है। प्रगती की इस श्रिंखला की अगली कड़ी है बहु प्रतीक्षित चांदनी चौक इंटरचेंज तथा फ्लायोवर परियोजना। जिसका आज केंद्रिय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री श्रीन नितिन गटकरी जी के शुप कर कमलो द्वारा राष्ट के प्रती समर्पन हो रहा है। कुल 16.98 किलोमीटर लंबी इस परियोजना का 2.2 किलोमीटर लंबाई वाले चांदनी चौक इंटरचेंज का निर्मान कार्य पूर्ण हुआ है। पी, एम, सी तथा सरकार द्वारा अधिकरहित भूमी पर बनी इस परियोजना का लागत मूल्य 869 करोड रुपे है। पानी पुरवठा रोड, मुल्शी जंक्शन से मुल्शी एंड, कोथरूट जंक्शन से कोथरूट। इन अलग-अलग सडकों को कनेक्टिविटी प्रदान करते हैं। इस परियोजना में कुल चार फ्लाइ ओवर, एक अंडरपास का चोड़ी करण तथा दो नए अंडरपास का निर्मान किया गया है। आवाजाही के लिए बिलकुल तयार इस परियोजना से यातायात में सुगमता आएगी। ट्राफिक जाम से छुटकारा मिलेगा। तथा दुरघटनाओं को रोकने में मदद मिलेगी। आज श्री गटकरीजी द्वारा इनेच साथ पर खेड सिननर सेक्षिन के 14 किलोमीटर लंबे और 495 करोड रुपे लागत मूल्य के खेड मंचर बाइपास के चार लेनी करण परियोजना का भी उद्धाटन हो रहा है। इस परियोजना में 6.64 किलोमीटर का सर्विस रोड, एक मेजर ब्रिज, नौ माइनर ब्रिज, एक फ्लाइओवर, पांच पेडेस्ट्रियन अंडपास, एक वेहकिलर ओवर पास, तीन लाइट वेहकिलर अंडपास, साथ मेजर जंक्षन आधीगा निर्मान किया गया है। इस परियोजना से पुने से नासिक का यात्रा समय देड़ घंटे से कम होगा, जिससे बहुमूल्य इंधन और समय की बचत होगी, पर्यटन तथा धार्मिक स्थलों की पहुँच अधिक आसान होगी, खेड, मंचर, इन शेहरों को ट्राफिक जैम की समस्या से चुटकारा मि इसी चहुमुखी विकास को बढ़ावा देते हुए केंद्रिय सडक और राजमार्ग मंत्री श्री नितन गटकरीजी द्वारा दिया गया सडक परियोजनाओं का ये उपहार, देश के बुनियादी धाचे के विकास प्रयासों में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है